अब रुक करते हैं डाउन साउथ। तीन राज्य हैं हमारे पास जिनका डेटा आ चुका है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरला। सबसे पहले तमिलनाडु का जिक्र करते हैं। तमिलनाडु में 2019 में एनडीए खाता खोलने में असफल रही थी, जीरो सीटें आई थी और उनतालीस की उनतालीस सीटें वहां पर मिली थी INDIA ब्लॉक को, डीएमके के नेतृत्व वाले, जिसमें Congress समेत दूसरे दल भी थे। और इस बार भी यथास्थिति रहने की संभावना है। अदर के खाते में जो एक सीट थी वो जीरो हो गई। ये जरा बता दीजिए अदर क्या था ये?
ये अदर के वो ए I D M के को था लास्ट टाइम एक सीट जहाँ तक मुझे याद है, वो अब आके यहाँ ही जुड़ गए हैं।
अच्छा जी, और वो INDIA ब्लॉक एनडीए में नहीं है इसलिए उसको जीरो दिखाया।
और यहाँ पे जो वोट शेयर की बात करूँ तो BJP के पास 15.3 परसेंट है और ए I D M के के पास 25 परसेंट वोट शेयर है, तो कुल मिला के 40 प्रतिशत हो जाते हैं।
जी जी जी
अभी जो हिमांशु जी ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे, बातचीत तो चल रही है और पूरी तरह संभावना है कि दोनों के बीच फिर से alliance हो जाए, लेकिन फिर भी जो INDIA ब्लॉक के पास है 47.4 परसेंट वोट शेयर है, तो वहाँ तक पहुँचने में सात परसेंटाइल पॉइंट बहुत बड़ा गैप होता है।
हम्म
तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे survey के अनुसार कोई ज़्यादा चेंजेस होंगे। BJP काफ़ी कोशिश करे, इसके बावजूद भी बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस नहीं है। इस बार लग रहा था कि बहुत लोग कह रहे थे, प्रशांत किशोर ने कहा है कि वहाँ से सरप्राइजिंग रिजल्ट्स आएंगे तमिलनाडु से।
तमिलनाडु से।
इसका मतलब ये नहीं कि BJP जीत जाएंगे, बट BJP को अगर दो, तीन, चार, पाँच सीट भी मिल जाए वो काफ़ी बड़ा सक्सेस माना जाता, लेकिन ऐसा होते हुए दिख नहीं रहा है इस समय।
हिमांशु जी, क्या है स्पेशल रणनीति तमिलनाडु को लेकर?
देखिए, मुझे लगता है आ, मैं कल की घटना बताता हूँ। पंद्रह एक्स एमएलए एआईडीएमके के जो हैं उन्होंने ज्वाइन किया, एक डीएमके के एक्स एमएलए ने ज्वाइन किया है।
अरे वो एक्स एमएलए में ज्यादातर वो हैं जो बरसों पहले चुनाव जीते थे।
तो कहीं ना कहीं डीएमके के, हाँ डीएमके के एक्स एमपी है, उन्होंने ज्वाइन किया। तो कहीं ना कहीं Bharatiya Janata Party की कोशिश है कि तमिलनाडु में अपना वोट शेयर बनाया जाए। सौरभ जी, नॉर्थ इंडिया और वेस्ट इंडिया में यानी कि आप देखेंगे तो BJP अपने सेचुरेशन पॉइंट पे है। और जो बात कौशिक कह रहे हैं कि Bharatiya Janata Party को भी लगता है कि अपना अगर नंबर्स कहीं बढ़ाए जा सकते हैं तो वो तमिलनाडु में है, तेलंगाना में है, आंध्र प्रदेश में है, यहां नंबर बढ़ाए जा सकते हैं। और जो बात प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कही है कि 370 सीटें, उसके लिए ये जो स्टेट है वो बहुत जरूरी है। और इसीलिए Bharatiya Janata Party तमाम कोशिश यहां कर रही है। एआईडीएमके के अलावा डीएमडीके, पीएमके, बाकी जो alliance पार्टनर्स हैं उनको इंटैक्ट करने की कोशिश की जा रही है। और मुझे लगता है Lok Sabha चुनाव से पहले डीएमके पार्टी में भी सेंध लगाने की कोशिश जो है वो Bharatiya Janata Party जरूर करेगी। और Bharatiya Janata Party के लिए तमिलनाडु में संभावनाएं रहती हैं। आप देखिए कि 2014 के अंदर Bharatiya Janata Party ने वहां एक सीट जीती थी, लेकिन जीत ली थी। और 1999 में भी मुझे लगता है दो सीटें कोयम्बटूर से सीपी राधाकृष्णन जो अभी राज्यपाल हैं झारखंड में, उन्होंने जीती थी, और जो है रामेश्वरम जहां है कन्याकुमारी की सीट वो जीती थी। तो Bharatiya Janata Party के लिए तमिलनाडु में संभावनाएं हैं, इसमें कोई दो राय नहीं हो सकती है।
ठीक है,
और इसीलिए Bharatiya Janata Party की तमाम कोशिशें ये हैं कि वहां पे अपने जो पार्टी का बेस है, जो वोट बैंक है, उसको बढ़ाया जाए, क्योंकि एआईडीएमके के अंदर जो है अब चार सेक्शन हो गए हैं। इन चारों फैक्शंस का जो लड़ाई है इसका फायदा भी Bharatiya Janata Party लेना चाहती है, और Bharatiya Janata Party को लगता है कि एआईडीएमके का जो वोटर है वो भा, Bharatiya Janata Party के वोटर के साथ जो है वो जेल कर सकता है, यानी कि मिक्स हो सकता है और वो ट्रांसफर हो सकता है एडीएमके का Bharatiya Janata Party को। ये अगर ऐसा कुछ होता है जो आप प्रशांत किशोर भी कह रहे हैं और कौशिक भी कह रहे हैं, तो सरप्राइजिंग नतीजे जो है तमिलनाडु से भी देखने को मिल सकते हैं।
कोई सरप्राइजिंग कैंडिडेट भी देखने को मिल सकता है हिमांशु?
बिल्कुल हो सकते हैं। निर्मला सीतारमन जैसे लोग भी चुनाव लड़ सकते हैं वहां से, और रजनीकांत, ऐसे तमाम लोग हैं जिनको Bharatiya Janata Party समय समय पे आ, उनका मन टटोलने की कोशिश करती रहती है, वो सरप्राइजिंग मिल सकते हैं आपको।
अच्छा, ठीक है। अब रुख करते हैं केरल का। केरल में एनडीए और इंडिया का मुकाबला होगा तो क्या रहेगा? पिछली बार जीरो पर थी एनडीए और इंडिया ने जीते थे 20, पर यहाँ पे हम बता दें कि लेफ्ट और Congress को जोड़ दिया गया क्योंकि ओवरऑल इंडिया ब्लॉक में वो टेबल पे अगल बगल बैठ रहे हैं। इस बार भी यथास्थिति रहने की संभावना है, लेकिन इसका डिटेल ब्रेकअप क्या है कौशिक बताएंगे।
केरल में Congress को इस समय मिलने की संभावना है, जो Congress को इंडिविजुअली मिलने की संभावना है पंद्रह सीट, और जो यूडीएफ के पार्टीज़ है Congress के अंदर जो गठबंधन होते हैं उन पे तीन मिलेंगे, तो पंद्रह और तीन मिला के अठारह सीट मिलने की संभावना है।
हम्म।
और एलडीएफ लेफ्ट पार्टीज मेनली दो सीट मिलेंगे। तो यहाँ पे BJP की कोई संभावना दिखाई नहीं दे रहा है। अगर हम एनडीए के वोट शेयर के बारे में बात करें, एनडीए का मतलब यहाँ पे BJP ही होंगे मूलतः, सोलह पॉइंट फाइव परसेंट, सिक्सटीन पॉइंट फाइव परसेंट यहाँ पे एनडीए को या BJP को वोट शेयर मिलेंगे। Congress का देखा जाए, इंडिया ब्लॉक का देखा जाए तो 45.7 परसेंट वोट शेयर और लेफ्ट फ्रंट का 32.3 परसेंट। सो यहाँ पे क्लियरली Congress को अभी भी एज है। हालांकि दो बार वो विधानसभा में हार चुके हैं, लेकिन Lok Sabha में Congress ही आगे है अभी भी।
ये चमत्कारी बात है Congress पार्टी के लिए ये होल्ड कर पाना।
अगला राज्य, जी जी। हम्म। अगला राज्य है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की टैली हम आपको स्क्रीन पर दिखाएं। यहाँ पर हमने देखा कि चंद्रबाबू नायडू की मुलाकातों का दौर चल रहा है, लेकिन अभी तक स्थिति स्पष्ट नहीं है। 2019 में आंध्र प्रदेश में एनडीए को ज़ीरो मिली थी, इंडिया ब्लॉक को भी ज़ीरो मिली थी। वाईएसआरसीपी जगनमोहन रेड्डी की पार्टी ने क्लीन स्वीप जैसा किया था और 2024 का अगर आप प्रोजेक्शन देखेंगे तो उन्हें एक बड़ा नुकसान होता नजर आ रहा है और टीडीपी कमबैक करती नजर आ रही है। Kaushik, this is very surprising.
ये ये अब तक के सबसे सरप्राइजिंग रिजल्ट है और अगर ये रिजल्ट BJP ने देख लिया तो शायद चंद्रबाबू नायडू के साथ दोस्ती कर लेंगे, क्योंकि 45 परसेंट वोट शेयर पे अभी टीडीपी है।
हम्म
जगन के पास 41.1 परसेंट है, तो 4 प्रतिशत की गैप है और 17 सीटों के गेन है टीडीपी को। और जगन को जो भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है, लास्ट टाइम जहाँ तक मुझे याद है 22 सीट जीत चुके थे, अब उनके पास सिर्फ 8 सीट है।
हम्म
तो इस हिसाब से एक ये सरप्राइजिंग फैक्टर है कि आंध्र प्रदेश में सबसे बड़ा गेनर टीडीपी है, ना Congress ना BJP ना जगन मोहन रेड्डी रिटेन कर पा रहे। तो ये दोनों ही रीजनल पार्टी के बीच ही मुकाबला दिखाई दे रहा है और जाहिर सी बात है ये हवा का रुख तो BJP को भी पता होगा। तो इससे लगता है कि कुछ ही दिन में हमें एक नए दोस्ती की, पुराने दोस्ती की रिवाइवल की खबर मिल जाएंगे।
बताइए हिमांशु, क्या दे रहे हैं? चंद्रबाबू नायडू और Narendra Modi की तस्वीर, जैसे नीतीश कुमार और Narendra Modi की तस्वीर आई।
देखिए, कल देर रात जो है चंद्रबाबू नायडू की मुलाकात हुई गृह मंत्री Amit Shah और जेपी नड्डा से, अलायंस को लेकर बातचीत हुई है। Bharatiya Janata Party वहां अपने सीटों को बढ़ाना चाहती है। 2014 में Bharatiya Janata Party ने पांच सीटों पे चुनाव लड़ा था वहां और दो सीटें जीती थी, लेकिन 2019 में Bharatiya Janata Party का गठबंधन जो टूट चुका था टीडीपी से और उसका नुकसान टीडीपी को भी हुआ था। टीडीपी जो है वो 17 सीटों से सिमट कर जो है सिर्फ तीन सीटों पर रह गई थी और दूसरी तरफ जो है Bharatiya Janata Party को एक सीट भी नहीं मिली और उनका वोट प्रतिशत जो है एक प्रतिशत से भी कम चला गया था, यानी कि नोटा पे जितने वोट पड़े थे उससे भी जो है कम वोट जो है वो Bharatiya Janata Party को मिले थे। तो Bharatiya Janata Party के लिए एक अच्छी चीज ये है कि वहां अगर अलायंस हो सकता है तो किया जाए, लेकिन जो हमारे सूत्र बता रहे हैं वो ये कि Bharatiya Janata Party जो है वो चाहती है कि वहां पर पांच से ज्यादा सीटों उनको सीटें मिल जाएं अलायंस में, लेकिन टीडीपी के लिए आ, क्योंकि ये मुश्किल होगा, क्योंकि अब की बार जो है जनसेना के साथ भी जो है वो उनका अलायंस हो रहा है।
और जनसेना वैसे तो एनडीए में है, लेकिन जनसेना ने कह दिया है कि हम चुनाव अगर लड़ेंगे तो वो टीडीपी के साथ जा, जाके लड़ेंगे। और मुझे आज जो जानकारी भी मिली है कि जनसेना के जो अध्यक्ष हैं पवन कल्याण, वो दिल्ली आ रहे हैं, वो भी मुलाकात कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है गठबंधन पर अगर सहमति बनती है और BJP के लिए, जैसा कि कौशिक ने भी बताया कि डेटा देखने के बाद अगर Bharatiya Janata Party के पास वैसे भी फीडबैक सिस्टम बहुत अच्छा है और इस डेटा को देखने के बाद Bharatiya Janata Party की कोशिश रहेगी कि वो टीडीपी के साथ जाके अगर अलायंस करते हैं तो ज्यादा अच्छा रहेगा। वहां जनसेना का भी वोट शेयर होगा, मुझे उसका मालूम नहीं है कि उसका ब्रैकेट क्या है। जो
है ब्रेकअप है क्या अभी?
कौशिक ने कौशिक ने बताया कि लगभग फोर्टी फाइव प्रतिशत, अब उसमें जनसेना का कितना है,
जी।
जी हिमांशु सुन लेते हैं।
अगर जनसेना का वोट अलग है और एक साथ टीडीपी और जनसेना आते हैं तो उसका फायदा
हिमांशु, हिमांशु जी एक सेकंड, हाँ बताइए।
ये ये ये
जरूर मिलेगा और उसमें Bharatiya Janata Party जुड़ जाएगी तो सोने पे सुहागे का काम करेगी।
ये सिर्फ टीडीपी का वोट शेयर है, इसमें आ, किसी और पार्टी का नहीं है। जो अलग पार्टी रह गए हैं वो 9.1 परसेंट है, लेकिन इसमें सिर्फ एक ही पार्टी नहीं है, कई सारे पार्टी है। वहाँ पे इंडिया का Congress का वोट शेयर है 2.7 परसेंट और BJP का है 2.1 परसेंट। तो दोनों ही नेशनल पार्टी इस बार भी हो सकता है नोटा से भी कम मिले। तो और ये आंकड़े आ रहे हैं जब हम ये मान के चल रहे हैं कि टीडीपी भी अकेले ही लड़ रहे हैं, BJP भी अकेले ही लड़ रहे हैं और बाकी सब अदर्स में है।
ठीक, उसमें एक चीज जरूर है कि पिछली बार जो है 2019 में जनसेना को वो 6% से ज्यादा का वोट शेयर मिला था।
अगर जोड़ दिया जाए तो शायद ये और भी
अगर जनसेना टीडीपी के साथ जाती है तो मुझे लगता है सीटों के नंबर भी में भी चेंज नजर आएगा और वोट प्रतिशत में भी जो है वो चेंज नजर आ सकता है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल हिमांशु जी, क्योंकि अभी तो हमने अलग अलग करके देखा है। अगर ये अलायंस हो जाए जनसेना और टीडीपी के बीच में और साथ में BJP भी जोड़ जाए तो मुझे लगता है ये सत्रह और भी बढ़ेंगे, सत्रह से जाके बाईस तेईस भी हो सकते हैं।